मैं समझ सकता हूँ भाई तुम लोगों का दुख। <laughs> मुझे भी हुआ था बहुत दुख। बट देखो यार, मैंने फिर अपने आप को ये सोच के समझाया कि यार ultimately it's a sport right एक टीम ने जीतना है और कभी जीत कभी हार लगी रहती है इट्स फाइन ऐसा कुछ नहीं है। इंडिया, देखो Sportman spirit honi chaiye यार, कोई बात नहीं, हार गई अपनी टीम, हम हमने सपोर्ट किया, अच्छा खेले, बहुत बढ़िया खेले, बट ऑस्ट्रेलिया उनसे अच्छा खेल गई, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है भाई। हाँ सर फिर से वेट करना पड़ेगा ट्रॉफी का, कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं, फिर आएगी ट्रॉफी, अभी बहुत ट्रॉफीज आएंगी ऐसी। हाँ सर आपको भी ये दुख था? हाँ यार हमें भी, मुझे भी यही दुख था। <laughs> सर मंजिल में आप हैं? जी बिल्कुल हैं, मिलेंगे मंजिल में। सर हेड का मैं सर फोड़ दूंगा। अरे ऐसे थोड़ी बोलते हैं यार, एक बात बताओ, अभी तुम, ये बचपना है तुम्हारा, वो अपनी टीम के लिए खेल रहा था यार, अच्छा खेला वो, तो तुम्हें उस, उस ऐसे गलत ये सब चीजें थोड़ी बोलनी चाहिए। He played well, you should appreciate him it. ठीक है, तो ऐसे नहीं सोचते। हाँ दुख हुआ हमें, उसकी वजह से हमें दुख पहुंचा, बट कोई बात नहीं, उसने अपनी टीम के लिए तो अच्छा किया ना, ये सोचो। वो भी तो यार अपनी टीम के लिए खेल रहा था, तुम जैसे दुखी हो कुछ लोग खुश होंगे। <laughs> कोई बात नहीं, धीरे धीरे समझ जाओगे, जब मैच्योरिटी आएगी लाइफ में तब समझ जाओगे। जब हम भी तुम्हारे जैसे थे तो हम भी ऐसे सोचते थे, अरे यार इसने हमारी टीम के अगेंस्ट खेल लिया, ये बड़ा गंदा है, घटिया आदमी, मारो इसे। <laughs> ऐसे नहीं। सर ट्रॉमा से कैसे मूव ऑन करें? देखो यार, मैं इससे मूव ऑन करने का अपना अपना तरीका है, तुम धीरे धीरे इससे सीखोगे, तुम लाइफ में सीखोगे कि कैसे दर्द से आगे मूव ऑन किया जाता है, अपनी स्पीड से ही करोगे, कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं। जिस लेवल, जब जैसे मैं हूं अभी, तुम्हें लग रहा होगा अरे सर आपको तो कुछ दिक्कत ही नहीं हो रही, आप तो बोल रहे हैं उसकी बढ़ाई कर रहे हो। धीरे धीरे तुम भी पहुंच जाओगे उस फेज में, जब इतने मैचेस देख लोगे, इतने आ, बार जीत हार देख लोगे कि भाई फाइन, हार भी गए तो कोई बात नहीं, ठीक है। तो ऐसा परेशान नहीं होना कि अरे यार हमारी टीम हार गई, हम तो वर्ल्ड कप जीतने वाले थे, इट्स फाइन, कोई बात नहीं यार, कोई एक ने जीतना था, वो एक गेम था, अल्टीमेटली इट्स अ स्पोर्ट, ठीक है। हम लोग इतने ज़्यादा उसमें आई नो इमोशनली इन्वेस्टेड होते हैं कि हमें लगता है अरे यार हार कैसे गए ये वो, but ultimately it's a sport यार, इट्स प्लेड फॉर हैप्पीनेस। लोग खेलते हैं, आप भी कभी खेलते हो तो क्यों खेलते हो बताओ? मजा आता है ना, यू एंजॉय, हैव फन। वैसे ही अल्टीमेटली है तो स्पोर्ट ना, क्रिकेट वर्ल्ड कप बड़े बहुत बड़ा इवेंट था, बट अल्टीमेटली तो एक स्पोर्ट ही था यार, ऐसे सोचा करो, है ना। हाँ हाँ, बढ़िया खेले इंडिया, उसका साथ दो, ठीक है।
चलो बेटा, सर आपने मुझे फर्स्ट लेक्चर में रोस्ट कर दिया था, क्या हो गया भाई? भाई नहीं अपना, तो तेरे को कुछ बोल दिया तो तू बुरा मान गया, बता, तू भी तो, तुम लोग भी तो मुझे बोलते रहते हो। <laughs> चलो बेटा वापस आते हैं अब। अब देखो वर्ल्ड कप भी खत्म हो गया है, दिवाली भी खत्म हो गई है, छठ पूजा भी अब ऑलमोस्ट खत्म हो गई है। काफी बच्चे आज गायब हैं, मुझे पता है, छठ पूजा के बाद देखेंगे लेक्चर। बट अब जैसा कि मैंने पिछली वीक भी बताया था बेटा, अब टाइम आ गया है फोकस करने का। दोबारा से अगले दो तीन महीने बिल्कुल एनर्जी लगानी है यार, फुल एनर्जी लगानी है अब, ठीक है। सारी चीजें साइड में कर दो, एक बार शोक मना लो जितना मनाना है हार का इंडिया की, दुखी हो लो, बट उसके बाद बेटा अब फाइनली डेडिकेशन के साथ पढ़ना है, क्योंकि प्लीज अंडरस्टैंड, ये सच बात तो देखो बेटा यही है, वर्ल्ड कप हर दो साल में आना है, हर अभी छह महीने बाद फिर एक वर्ल्ड कप आ जाएगा ट्वेंटी ट्वेंटी का, फिर फिफ्टी फिफ्टी का आ जाएगा, फिर वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप, कुछ ना कुछ चलता रहेगा ऐसे ही स्पोर्ट्स में। बट तुम्हारी बारहवीं क्लास लाइफ में दोबारा नहीं आने वाली है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको समझो और अगले तीन महीने की अपनी स्ट्रैटेजी बनाइए, ठीक है। हाँ तो अपना हंड्रेड परसेंट देने के लिए बेटा आप रेडी हो जाइए, हम भी रेडी हैं, ठीक है। हमने भी वर्ल्ड कप में देखा, मैच देखा, दिवाली में एंजॉय किया, but now we are focused, hundred percent focused. हमने हमारी टीम में भी हमने डिसाइड कर लिया मंजिल में तुम लोगों के लिए क्या क्या करना है, उस पर वर्क करना शुरू कर दिया है, ताकि बच्चों तुम्हारा रिजल्ट अच्छा आए। अल्टीमेटली हमारे को रिजल्ट लेके आना है, और फर्स्ट जेईई मेन में अगर रिजल्ट बहुत अच्छा आ गया, trust me second JEE main में और बेटर ही होगा, और एडवांस तक में तुम्हारे चांसेस बन जाएंगे। जो बच्चे सोचते हैं ना मेरा तो एडवांस बेकार है, मैं क्या एडवांस करूंगा, मेरे लिए नहीं है, अगर तुम्हारा फर्स्ट जेईई मेन अच्छा हो गया तो तुम खुद सोचो कि तुम्हारे पास जनवरी के बाद फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, चार महीने होंगे पूरे पूरे, जून के मिड में जाके एडवांस होता है, तो चार साढ़े चार महीने में तो भाई अच्छे से अच्छा बच्चा भी बढ़िया करके प्रैक्टिस करके एडवांस निकाल सकता है, जिसने कुछ नहीं भी खास पढ़ रखा पहले, उस लेवल की तैयारी नहीं भी करी, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगले दो तीन महीने बहुत क्रूशियल है यार, सही बता रहा हूं, बहुत क्रूशियल है। हाँ ठीक है भाई, तो अगले तीन महीने बहुत अपना अभी तक अगर हंड्रेड परसेंट दे रहे थे तो ये समझ लो अब हंड्रेड एंड ट्वेंटी परसेंट देना है, थोड़ा सा उससे एक्स्ट्रा तुम्हें एफर्ट मारना है बेटा, क्योंकि अब ये लास्ट के तीन महीने हैं। और, और सर मंजिल बैच के स्टूडेंट को देखना चाहिए भाई, देखो मंजिल बेसिकली क्या है, एक वन शॉट में एक तरह से रिवीजन है पूरी चीज का, और रिवीजन ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बेसिक बेसिक पढ़ाया जाएगा, रिवीजन ऑफ समथिंग जो आप पढ़ चुके हो, तब ये नहीं कि आप वन शॉट से उससे चैप्टर करने बैठ गए मंजिल से, ऐसा मत करना। पहले थोड़ा बहुत पढ़ के बैठे हो, जैसे मान लो अब जैसे उसमें मैं सपोज सीक्वेंस सीरीज हम आपको कराते हैं तो बेसिक बेसिक पता होना चाहिए, ये नहीं कि सर एपी क्या होता है वो भी मैं वहीं सीखूंगा, जीपी क्या होता है वो भी वहीं सीखूंगा, नहीं, वो तो भाई तेरे को बताएँगे, बट अल्टीमेटली अगर तू पढ़ के बैठेगा तो वहाँ जेई के सवाल ज्यादा कराएँगे, तो वो रिवीजन उस तरह से तुम्हारा बहुत अच्छा होगा। मंजिल सीरीज इज बेसिकली ताकि आपका जेईई मेन से पहले एक एक चैप्टर का बढ़िया करके रिवीजन हो जाए, प्रॉब्लम प्रैक्टिस हो जाए, बढ़िया करके जो जेई में सवाल आ रहे हैं वो किस तरह के आ रहे हैं आपको उसकी स्ट्रैटेजी बता दी जाए, टीचर्स किस तरह से उन्हें सॉल्व कर रहे हैं ये दिखा दिया जाए, ताकि आप भी मोर और लेस वो चीज सीख सकें। जनरली स्पीकिंग हर साल जब हम मंजिल लेते हैं तो बच्चों को इसका बहुत फायदा होता है। जो बच्चे जेई के लिए सीरियस होते हैं वो कहते हैं कि सर इस रिवीजन से बहुत हेल्प मिलती है। ठीक है, हाँ चलिए तो अब स्टार्ट करेंगे बच्चों, दोबारा से लग जाइए, छुट्टियाँ अपनी हो गई हैं खत्म और अब फुल एनर्जी के साथ, फुल जोश के साथ लग जाइए। वेक्टर्स के दो लेक्चर्स हो चुके हैं, बहुत ज्यादा एक तरह से इजी लेवल का चैप्टर है। अगर अभी तक तुम्हें नहीं लग रहा इजी, लग जाएगा, पिछला लेक्चर थोड़ा टफ था डेफिनेटली, बट धीरे धीरे आगे जब बढ़ेंगे तो तुम खुद ही कहोगे कि हाँ सर ये तो बहुत आसान है। हाँ yes sir I am ready to go to IIT। बस बेटा बस यही जोश चाहिए। अब रेडी है तो बस एनर्जी भी, एफर्ट भी पूरे मार, एनर्जी तो पूरी है, एफर्ट भी पूरे होने चाहिए। ये नहीं कि हाँ सर जोश तो पूरा भरा हुआ है बट हवा एकदम निकल गई, जैसे बात करने की आई बात आई मेहनत करने की, मेहनत भी पूरी करनी है। ठीक है, हाँ चलिए तो स्टार्ट करा जाए। सर एक दो चैप्टर पढ़े नहीं तो मंजिल से कर सकते हैं। देख बेटा अगर तूने उसके बेसिक पता है, तूने एनसी, देख मेरा तो मानना पर्सनल, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, अगर आपने किसी एक चैप्टर का एटलीस्ट एनसीईआरटी पढ़ा हुआ है बेसिक बेसिक, उतना पढ़ के अगर तुम मंजिल करोगे तो तुम्हें ज्यादा फायदा होगा। इसका ये मतलब नहीं है कि तुम बिना वो करे मंजिल कर नहीं सकते, डेफिनेटली तुम कर सकते हो अटेंड, तुम्हें समझ आ जाएगा उसमें भी सब कुछ। बट जो बेनिफिट होता है ना, एक होता है कि भैया इस लेक्चर से मैंने कितना सीखा या कितना फायदा हुआ मुझे, तो वो तुम्हारा ट्वेंटी थर्टी परसेंट बेटर होगा अगर बेसिक पढ़ के बैठोगे, ताकि तुम्हें क्वेश्चन फिर खुद से लगा पाओगे, मजा आएगा, तुम्हें समझ आएगा अरे सर ने कैसे किया क्या किया।